दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि लड़कियों की कौन सी कौन सी कमज़ोरियां रहती हैं। सात कमज़ोरियां बताऊंगी। इससे क्या होगा, अगर आप समझ गए, जान गए, तो आप किसी भी लड़की को बहुत आसानी से इम्प्रेस कर पाओगे। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, खास करके लड़कों के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल में नए हो तो अब भी सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकॉन दबा लीजिए ताकि मेरे आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है, लड़कियों की कमज़ोरी पॉपुलर लड़के होते हैं। जो भी चर्चित लड़के होते हैं ना, चर्चित पुरुष होते हैं, पॉपुलर मैन, उन लोगों को लड़कियां बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं और ऐसे लड़के लड़कियों की कमज़ोरी होती है। अगर ऐसे लड़के जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है लड़कियों को प्रपोज़ करते हैं तो लड़के बिना सोचे समझे हाँ कर देते हैं। तो एक पॉपुलर लड़का जो कि बहुत फेमस है, पॉपुलर है, वो हमेशा लड़कियों की कमज़ोरी रहा है, क्योंकि दोस्तों लड़कियां हमेशा पॉपुलर लड़के को पसंद करते हैं और वो उनके साथ मिलके खुद भी पॉपुलर होना चाहते हैं, इसलिए वो कोई भी पॉपुलर लड़के का प्रपोजल ठुकरा नहीं पाती है। तो पॉपुलर लड़के लड़कियों की बहुत बड़ी कमज़ोरी होती है। अब दोस्तों दूसरा पॉइंट में आ जाते हैं। दूसरा जो पॉइंट है यह अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजी, तारीफ लड़कियों की सबसे बड़ी कमजोरी होती है। लड़कियों को आप अगर झूठा भी तारीफ कर दो ना तो भी वो इम्प्रेस होने से खुद को रोक नहीं पाते हैं। तो अब सोचो अगर आप उसकी जेन्युइन तारीफ़ कर दोगे तो वो कितना ज़्यादा इम्प्रेस होगी। तो ऐसे दोस्तों तारीफ़ लड़कियों की हमेशा से कमज़ोरी रही है, है और आगे भी रहेगी। तो तारीफ़ तो आप चलाते रहना। इसीलिए क्या होता है ना, शादी के बाद रिलेशनशिप टूट जाते हैं ज़्यादातर इसी कारण से, क्योंकि पतियाँ अपने पत्नियों का तारीफ़ करना छोड़ देते हैं। इसीलिए आपको तारीफ़ बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे आप शादीशुदा भी क्यों ना हो, अपने बीबी का भी कभी-कभी तारीफ़ कर ही लिया करो, कुछ ना कुछ जेन्युइन पॉइंट तो आपको मिल ही जाएगा। अगर आप हमेशा उसकी नेगेटिव सोचोगे, नेगेटिव चीज़ों को देखने की कोशिश करोगे तो नहीं मिलेगा। तो थोड़ा पॉजिटिव देख लो, थोड़ा तारीफ़ कर लो, इससे बीबी भी खुश, आपकी लाइफ भी खुश। और अगर आप सिंगल लड़के हो तो ज़रूर लड़कियों को तारीफ़ करना, लड़की बहुत ज़्यादा इंप्रेस हो जाएगी। तीन नंबर पॉइंट में आ जाते हैं, हेल्पिंग पीपल लड़कियों की बहुत बड़ी कमज़ोरी होती है, क्योंकि दोस्तों लड़कियों को हमेशा ऐसा लड़का अच्छा लगता है जो उनकी हेल्प करे। मान लो वो कोई मुसीबत में हो और उसके मन में एक विश्वास है कि ये वाला लड़का है ना, ये मुझे ज़रूर इस मुसीबत से निकाल ही लेगा। तो ये जो एक विश्वास है हेल्पिंग नेचर के लड़कों के प्रति है, ये विश्वास बन सकता है। इसीलिए दोस्तों हेल्पिंग नेचर के जो लड़के होते हैं ना, वो लड़कियों की बहुत बड़ी कमज़ोरी होती है। ऐसे लड़के अगर लड़कियों को प्रपोज करते हैं तो लड़की जल्दी मना नहीं कर पाती है। फोर्थ नंबर पॉइंट में आ जाते हैं, शक्तिशाली पुरुष लड़कियों की बहुत बड़ी कमज़ोरी होती है, क्योंकि दोस्तों समाज भी लड़कियों को ऐसे समझाता आ रहा है कि लड़कियां कमज़ोर होती हैं और लड़कियां खुद भी अपने आप को कभी-कभी कमज़ोर ही मानते हैं। और देखा जाए तो शारीरिक तौर पे लड़कियां थोड़ा कमज़ोर ही होती है लड़कों से। तो ये एकदम डीपली लड़कियों के जहन में बैठ गया है कि वो थोड़ा कमज़ोर है और इसीलिए जो पावरफुल मैन होता है उसको लड़कियां पसंद करती है। पावरफुल मैन लड़कियों की कमज़ोरी होती है क्योंकि उसको लगता है कि मैं इसके साथ सेफ रहूँगी, अगर ये वाला पर्सन मेरे साथ रहे तो मैं ज़िंदगी भर सेफ रह सकती हूँ इसके साथ। तो ये जो एक भरोसे का फीलिंग्स है ना, ये लड़कियों की सबसे बड़ी कमज़ोरी होती है। तो अगर आप एक पावरफुल मैन हो, अगर आपके अंदर शक्ति है, आप एक शक्तिशाली पुरुष हो, तो आप समझ लो कि आप लड़कियों की कमज़ोरी ही हो। अगर आप चाहो तो आप लड़कियों को बहुत आसानी से इम्प्रेस कर सकते हो। तो इसके लिए आपको और भी टिप्स पता होना चाहिए, इसीलिए तो कहती हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि लव टिप्स के बारे में कोई भी वीडियो आप मिस ना कर जाओ। दोस्तों ये हुई आपकी चार नंबर पॉइंट की शक्तिशाली पुरुष लड़कियों की कमज़ोरी होती है। अब पाँच नंबर पॉइंट है दोस्तों, अमीर एंड सक्सेसफुल पर्सन भी लड़कियों की बहुत बड़ी कमज़ोरी होती है। यहाँ देखो, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, कोई कोई लड़की ऐसी भी होती है जिसको ज़्यादा दौलत शौहरत ये सब नहीं चाहिए, उसको सिर्फ एक प्यार करने वाला लड़का चाहिए। लेकिन अगर आप इन जनरल देखोगे, मैक्सिमम लड़कियों को एक सक्सेसफुल और अमीर इंसान ही पसंद होता है, क्योंकि दोस्तों अच्छा लाइफ कौन नहीं लीड करना चाहता है, एक अच्छा लाइफ तो सभी लीड करना चाहते हैं ना। तो इसी तरह से एक लड़की भी चाहती है कि मेरा जो पति हो या फिर मेरा जो बॉयफ्रेंड हो वो सक्सेसफुल हो, वो अमीर हो, ताकि उसके साथ मैं ज़िंदगी का सभी मज़े ले सकूँ। तो इस तरह का एक भावना लड़कियों के मन में रहता है। इसीलिए जो सक्सेसफुल अमीर इंसान होते हैं ना, उसको लड़की जल्दी से मिल जाता है, क्योंकि लड़कियों की एक कमज़ोरी होती है, वो ना नहीं कर पाते हैं। कहीं ना कहीं उसको फ्यूचर का एक बहुत अच्छा सा सपना उसके नज़र में आने लगता है कि इसके साथ अगर मेरा शादी हुआ तो मैं अपना ये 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 सपना पूरा कर पाऊँगी। इसका मतलब ये मत समझो कि लड़कियाँ लालची होती है, बिल्कुल ही नहीं। सबको एक अच्छा लाइफ लीड करने का हक है और सबको एक अच्छा लाइफ लीड करने का सोच भी रखना चाहिए, ठीक है। ये हुई आपकी पाँच नंबर पॉइंट। छः नंबर पॉइंट है, लॉयल्टी लड़कियों का सबसे बड़ी कमज़ोरी होती है। अगर कोई पर्सन लॉयल हो, लड़की को पता चले कि ये जो मेरा बंदा है ये बहुत ज़्यादा लॉयल है और ये मेरे साथ कभी भी धोखाबाजी नहीं करेगा, तो वही बंदा उसके लिए सबसे बड़ी कमज़ोरी बन जाती है। उस पर्सन को वो पाने के लिए अपना जी जान लगा देती है और दुनिया एक साइड और वो पर्सन एक साइड, इस तरह का एक सिचुएशन बन जाता है। मतलब कि अगर आप लॉयल रहते हो तो आपके पार्टनर के आप सबसे बड़ी कमज़ोरी बन जाओगे, मतलब पार्टनर आपको कभी भी खोना नहीं चाहेंगे। तो लॉयल्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक अच्छा रिलेशनशिप के लिए भी और एक लड़की को इम्प्रेस करने के लिए भी। तो अगर आप एक रिलेशनशिप में हो तो आपको डेफिनेटली लॉयल रहना चाहिए। अब दोस्तों सात नंबर पॉइंट में आ जाते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि लड़कियों की क्या सबसे बड़ी कमज़ोरी है। यह है दोस्तों, लड़कियां बहुत ज़्यादा इमोशनल होती हैं। लड़कों के तुलना में लड़कियां ज़्यादा इमोशनल होती है। इसीलिए दोस्तों लड़कियों की जो भी इमोशन से कनेक्टेड इंसान है, मान लो उसके मम्मी पापा, भाई बहन, या फिर उसके इमोशंस के साथ कनेक्टेड कोई चीज़ है, कोई उसका पेट है, कुछ भी हो, अगर उन सारी चीज़ों के साथ आप ज़्यादा अटैच्ड हो जाओगे, जब भी आप उसके साथ बात करोगे, लड़की के इमोशनल अटैचमेंट वाली चीज़ों के ऊपर ही आप बात करोगे, तो लड़की बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगी और वो मन ही मन आपके साथ एकदम से कनेक्ट हो जाएगी। फिर आप उसकी सबसे बड़ी कमजोरी बन जाओगे, क्योंकि दोस्तों इमोशन लड़कियों की सबसे बड़ी कमजोरी होती है। इसीलिए उसकी इमोशंस को पकड़ो, उसकी इमोशंस की चीज़ों को पकड़ो, उसके इमोशंस की पर्सन्स को पकड़ो, फिर बहुत आसान किसी भी लड़की को इम्प्रेस करना।
हो जाएगा।
दोस्तों आज के लिए इतना ही। सात पॉइंट में बता दिया कि लड़कियों की सबसे बड़ी बड़ी क्या क्या कमजोरियां होती हैं। तो I hope आप समझ गए। अब एक लड़की के साथ बात करना या फिर एक लड़की को इम्प्रेस करना आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो अपने सारे लड़कों फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर देना। और अगर आप एक लड़की हो और ये वीडियो देख रहे हो, सुन रहे हो, तो मुझे कमेंट ज़रूर करना इन सातों में से आपके सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है। तो सच के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।